Compensatory Leave का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Compensatory Leave उन छुट्टियों को कहते हैं जो किसी एम्प्लॉय को एक्स्ट्रा काम करने पर, यानी कि या तो उसने छुट्टी के दिन काम किया है या किसी ऐसे समय में काम किया है जब उसे काम नहीं करना चाहिए, यानी कि उसकी छुट्टी होनी चाहिए। यानी कि मान लीजिए किसी एम्प्लॉय ने 10-12 घंटे कभी एक्स्ट्रा काम किया और उसकी एवज में उसे एक दिन की या दो दिन की जो छुट्टी मिलती है उसको Compensatory Leave कहते हैं। या फिर मान लीजिए सैटरडे संडे किसी की छुट्टी होती है तो छुट्टी वाले दिन काम करने के एवज में जो छुट्टी दी जाती है तो उसको भी Compensatory Leave कहते हैं। इसके अलावा जो सबकी छुट्टी होती है, जो सरकारी छुट्टी होती है, उसको पब्लिक हॉलीडेज़ कहा जाता है। किसी प्रियजन की मृत्यु के समय पर जो छुट्टी मिलती है, जो दुख की घड़ी में छुट्टी मिलती है, तो उसको बिरीवमेंट लीव कहते हैं। किसी को शादी के लिए या कोई फैमिली इमरजेंसी के लिए छुट्टी लेनी पड़ती है तो उसको स्पेशल लीव कहते हैं। और किसी को अचानक से कोई काम हो जाता है या कोई पर्सनल मैटर उसको हैंडल करना पड़ता है, उस चीज़ के लिए जब वो छुट्टी लेता है तो उसको कैजुअल लीव कहते हैं। बीमारी की हालत में ली जाने वाली छुट्टी को सिक लीव कहा जाता है। और घूमने जाने के लिए या साल भर में हर कंपनी जो है अपने एम्प्लॉयज़ को कुछ दिन की छुट्टी देती है तो उसको एनुअल लीव या वेकेशन लीव कहते हैं। माँ बनने पर जो छुट्टियाँ मिलती हैं उसको हम मैटरनिटी लीव कहते हैं। पिता बनने पर जो छुट्टियाँ मिलती हैं उनको पैटर्निटी लीव कहा जाता है। और इसी तरीके से कोई पढ़ाई करने के लिए जो छुट्टी लेता है उसको स्टडी लीव कहते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।